Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये न्यू प्रैक्टिस का पैंतीसवां वीडियो है। जैसा कि मैं एम पी वर्ग two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सभी Physical Education competition exam के लिए डेली बेसिस से प्रैक्टिस करा रही हूँ, बिल्कुल फ्री में। डेली बेसिस से आप मेरे साथ जुड़े रहिए, जैसे कि लगातार आप करते रहेंगे तो हैबिट में बना रहेगा और जब भी वैकेंसीज आएगी उसमें आपका स्थान रहेगा। दोस्तों, तो देर न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, कौन सी हड्डी पैर का हिस्सा नहीं है? Which bone is not a part of the leg. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिबिया, टिबुला, फीमर, ये तीनों पैर की हड्डियां हैं, बट ह्यूमरस आपका ये हमारे ऊपरी बाह, अपर आर्म की हड्डी है, इसलिए पैर की नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू है, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है। The aim of physical education is, जैसा कि आप जानते हैं physical, mental, spiritual and social सभी प्रकार शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक विकास करना, सर्वांगीण विकास करना शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है। बट इसमें जो ऑप्शन दिया है उसमें सबसे सटीक ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा शारीरिक कौशल का विकास करना। ठीक है, आप फिजिकल शारीरिक शिक्षा देते हैं, शारीरिक शिक्षा में विभिन्न खेलों के कौशल को, स्किल्स को सबसे ज़्यादा सीखते हैं, तो आप टू डेवलप फिजिकल स्किल्स आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत में किस वर्ष शारीरिक शिक्षा महा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? In which year of the physical education university established in India. तो दोस्तों, प्रथम जो है शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय बना था उन्नीस सौ बीस में चेन्नई मद्रास में। Y M C A college of physical education जो अमेरिका से आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोम्बक यानी एस सी बक ने उन्नीस सौ बीस में चेन्नई मद्रास में इसकी स्थापना किया था। जबकि विश्व में सबसे पहले यह इंग्लैंड में, इंग्लैंड के लंदन में छः जून अठारह सौ चौवालीस को जॉर्ज विलियम के द्वारा स्थापित किया गया था और जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड है। और उसके बाद अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज अमेरिका में इसकी स्थापना किया गया। उसके बाद अमेरिका से ही आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक ने उन्नीस सौ बीस में भारत में चेन्नई मद्रास में Y M C A college of physical education की स्थापना की और इसीलिए हैरी क्रोबक को भारत में शारीरिक शिक्षा का पितामह भी कहा जाता है और इसके प्रथम अध्यक्ष भी बने हैरी क्रोबक। ठीक है, तो इस प्रकार जब पूछेगा कि भारत में किस वर्ष शारीरिक शिक्षा का प्रथम विश्वविद्यालय स्थापित किया गया तो उन्नीस सौ बीस में, और राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की बात करेगा तो L N C P Lakshmibai college of physical education आपका ग्वालियर मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर चार है, गहन अध्ययन का थॉर्नडाइक नियम है, तो Thorndike law of deep study. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, थॉर्नडाइक ने सीखने के मुख्य नियम के अंतर्गत तीन नियम दिए हैं। लॉ ऑफ रेडीनेस यानी तत्परता का नियम, दूसरा लॉ ऑफ एक्सरसाइज यानी अभ्यास का नियम, तीसरा लॉ ऑफ इफेक्ट यानी प्रभाव का नियम। तो यहाँ पे जो गहन अध्ययन के बात है वो है प्रभाव का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट। उनका लॉ ऑफ रेडीनेस कहता है, जिसे हम माइंडसेट का नियम भी कहते हैं, यानी क्या आप की जो कार्य करने के लिए कहा जा रहा है उसके लिए तुम मानसिक रूप से तैयार हो या नहीं। जैसे कि खेल खेलने से पहले उसको मानसिक रूप से तैयार करने के लिए हम वार्मिंग अप कराते हैं, तो वार्मिंग अप एक लॉ ऑफ रेडीनेस के अंतर्गत आ जाएगा। दूसरा अभ्यास है कि लॉ ऑफ एक्सरसाइज, अगर तुम उसके लिए तैयार हो तो उसके लिए तुमको एक्सरसाइज करना पड़ेगा, अभ्यास करना पड़ेगा, क्योंकि अभ्यास जो है practice makes a man perfect, यानी अभ्यास के द्वारा ही व्यक्ति कुशल बनता है। ठीक है, अभ्यास का नियम के अंतर्गत लॉ ऑफ उपयोग, यूज और डिसयूज यानी कि उपयोग अनुपयोग का नियम आता है। जिस चीज़ को हम डेली बेसिस पे नियमित रूप से अभ्यास करते हैं, उपयोग करते हैं, वह हमारे उद्दीपक का संबंध मजबूत होता है और बार बार दोहराने से वह अधिक प्रभावपूर्ण और स्थायी बन जाता है, जबकि उपयोग न करने से वो धीरे धीरे विस्मृत होने लगता है। तीसरा नियम इन्होंने बताया है मुख्य नियम के अंतर्गत प्रभाव का नियम, जिसे हम परिणाम का नियम या संतोष का नियम या law of effect, law of satisfaction या संतोष असंतोष का नियम भी कहते हैं। ठीक है, तो प्रभाव क्या पड़ता है, अगर किसी चीज़ को करने में उसको पुरस्कार मिलता है, प्रशंसा मिलता है या उसको रुचि होती है, आनंदित महसूस होता है, तो उसको संतोष मिलता है। अगर कोई उसको करने में रुचि नहीं है या कुंठित है या दंड मिलता है, भय दिखाकर अरुचिपूर्वक कराया जाता है, तो उसमें उसको असंतोष होता है। तो ये गहन अध्ययन का जो था, जो प्रभाव पड़ता है, ये प्रभाव का नियम के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, शारीरिक शिक्षा के अध्यापक का गुण होना चाहिए। What is the quality of physical education teacher? दोस्तों सब है युवा स्मार्ट, इस ये तो गौड़ है, सबसे बेस्ट यहाँ है अच्छा इस निष्पादक यानी कि बेस्ट परफॉर्मर, गुड परफॉर्मर होना चाहिए और आत्मविश्वासी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सांप काटने के बाद क्या करना चाहिए? सबसे पहले what will be done in case of snake bite. दोस्तों काटने के तुरंत बाद हम, सांप काटने के तुरंत बाद सबसे पहला हम कार्य करते हैं चूसण, यानी जिस स्थान पे काटा है उसको सबसे पहले हम उसको काट देते हैं, उसके बाद उससे जितना भी रक्त है उस स्थान पर पूरा निकाल देते हैं, चूसर का प्रयोग करते हैं।
जैसे कि आप सभी घर के आसपास देखते होंगे कि जब भी सांप काटता है तो तुरंत जो है उसे काटते हैं और रक्त को निकाल देते हैं और फिर बैंडेज का प्रयोग करते हैं कि उधर से जो रक्त आ रहा है वहाँ तक न पहुँचे, ब्लड सर्कुलेशन न हो, जिससे समस्त शरीर में रक्त न पहुँचे। तो जैसा कि आप देखते हैं कि उसमें सबसे पहले बैंडेज का प्रयोग किया जाता है, लेकिन यहाँ पे तो उत्तर दिया हुआ है आपका चूसण का, ठीक है, बट यहाँ पे आपका इस आंसर क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट आप जो राइट होगा उसे कमेंट में ज़रूर बताने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, 2008 में ओलंपिक खेल, सॉरी दोस्तों 2028 में ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं 2024 जो है पेरिस फ्रांस में हुआ, जिसमें भारत ने छः पदक प्राप्त किया, एक सिल्वर और पांच ब्रॉन्ज मेजर मेडल। और 2028 में लॉस एंजल्स अमेरिका में होगा, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, पूरे शरीर में रक्त को पंप करने वाले हृदय के अंग का नाम है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे शरीर से जो अशुद्ध रक्त होता है ऊपरी भाग से इंफीरियर वेना सुपीरियर वेना कावा यानी कि अग्र महाशिरा और निचले भाग से इंफीरियर महा वेना कावा यानी कि निम्न महाशिरा के द्वारा, दोनों के द्वारा रक्त ला करके दाएं अलिंद में छोड़ा जाता है, फिर दाएं अलिंद से दाएं निलय में जाता है, फिर दाएं निलय से पल्मोनरी धमनी के रास्ते फेफड़ों में जाता है शुद्ध होने के लिए, वहाँ शुद्ध होने के बाद पल्मोनरी शिराओं के रास्ते बाएं अलिंद में आता है, फिर बाएं अलिंद से शुद्ध रक्त बाएं निलय में जाता है यानी लेफ्ट वेंट्रिकल में, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से शुद्ध रक्त पंप कंट्रक्शन होने पर एरोटिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में जाता है और वहाँ से समस्त शरीर में भेज दिया जाता है। तो पूरे शरीर में रक्त को पंप करने वाला हृदय के अंग का क्या नाम है? The left ventricle, ठीक है, यानी कि बायां निलय। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत ने हॉकी में पिछली बार कब स्वर्ण पदक जीता? तो दोस्तों आप सबको पता है कि भारत हॉकी में 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में भाग लिया था और आधिकारिक रूप से भारत ओलंपिक में भाग भी लिया था 1928 में, जबकि ऐसे में प्रथम बार भाग लिया था उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस में, बट आधिकारिक रूप से बात करेगा तो 1928 में भाग लिया था, जिसमें हॉकी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था और लगातार स्वर्ण पदक प्राप्त करता ही गया 1960 को छोड़कर। बीच में 1960 में रजत पदक रजत पदक प्राप्त किया, अन्यथा सभी में स्वर्ण पदक प्राप्त किया 1980 तक। तो लास्ट स्वर्ण पदक का प्राप्त किया था उन्नीस सौ अस्सी मास्को रूस में। ठीक है, तो अभी तक जो है भारत हॉकी में ओलंपिक में कुल तेरह पदक प्राप्त किए हैं, आठ स्वर्ण, एक रजत और चार कांस्य पदक। ठीक है, आठों स्वर्ण उन्नीस सौ अट्ठाईस से लेकर अस्सी तक में प्राप्त किया है और एक रजत उन्नीस सौ साठ में और चार कांस्य पदक में उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में एंड उन्नीस सौ दो हज़ार बीस टोक्यो जापान तीन हो गया और दो हज़ार चौबीस पेरिस फ्रांस चार हो गया। इस प्रकार आठ स्वर्ण, एक रजत, चार कांस्य पदक, कुल तेरह पदक भारत ने हॉकी में ओलंपिक में प्राप्त किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर दस है, एक ट्रैक में एक लेन की चौड़ाई कितनी होती है? लाइन की मोटाई पूछता है तो पाँच सेंटीमीटर होता है, यानी एक लेन की चौड़ाई पूछा है तो यहाँ पे है वन पॉइंट टू टू मीटर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि किसी प्रकार, किस प्रकार का आसन करने के बाद, किसी भी प्रकार का आसन करने के बाद कौन सा आसन करना आवश्यक है? आप सबको पता है ये होता है शवासन, जिसे हम मृत्यु आसन भी कहते हैं। शवासन द्वारा शरीर को पूर्ण अवस्था में लाया जाता है। इस क्रिया से व्यक्ति दूसरे आसन करने के लिए पुनः तैयार हो जाता है। यही कारण है कि किसी भी आसन करने के बाद व्यक्ति को शवासन करना चाहिए। ब्लड जो है इंसान को आरामदायक आसन होता है और ये जो है डिप्रेशन वाले व्यक्ति जो है अगर अच्छा से शवासन डेली बेसिस पे करता है तो उसको डिप्रेशन से छुटकारा भी मिलता है, तनाव से छुटकारा भी मिलता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, पीठ की समस्याओं और पीठ दर्द से बचने के लिए किस बिंदु को ध्यान में रखना चाहिए? तो अगर पीठ में समस्या है, पीठ दर्द है, तो इसमें से आप किस बिंदु को ध्यान में रखेंगे? क्या भारी सामान को कभी नहीं उठाना चाहिए? क्या बैठने की मुद्रा के आगे की ओर झुक जाना चाहिए? नहीं दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उन सभी व्यायामों को करना चाहिए जो पीठ की पेशियों में खिंचाव लाते हैं, वे ही व्यायाम यहाँ पे करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, खेल में चोटें कैसे लगती हैं? How do sports injuries occur? तो दोस्तों यहाँ पे जो है सभी आसन थोड़ा थोड़ा मायने रखते हैं, बट सबसे अधिक मायने रखता है कि जब खेल के नियमों का पालन नहीं किया जाता तो खेल में जो चोटें जो है ज़्यादा लगती हैं। जैसा कि जब खेल के नियमों का पालन अच्छे से नहीं किया जाता तो चोट लगने की संभावना अधिक होती है, जैसे हॉकी, क्रिकेट आदि गेंद से लग जाना या खिलाड़ियों का आपस में टकरा जाना आदि। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन फिटनेस बढ़ाने के लिए एरोबिक गतिविधियों के अंतर्गत नहीं आता? एरोबिक मतलब सहनशीलता वाले खेल, ज़्यादा समय के खेल जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्य होता है, तो एंडोरेंस वाले गेम एक्टिविटीज, जैसे कि आपका धीमी चाल से दौड़ना, slow running and cycling, rhythmic exercise, ये सभी जो है आपके एरोबिक एक्सरसाइज या गतिविधि एक्टिविटीज़ के अंतर्गत आता है। बट दोहराई दौड़ यानी कि रिपीटेटिव स्प्रिंट्स जो है आपके एरोबिक एक्टिविटीज़ के अंतर्गत नहीं आता है, ये एरोबिक एक्टिविटीज़ के अंतर्गत नहीं आता है।
एंड क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, एरोबिक के अंतर्गत आपके एरोबिक्स नृत्य होता है, रिदमिक व्यायाम मतलब रस्सी कूदना, तैरना, फिटनेस के लिए सैर करना, साइकिलिंग करना, कैलिस्थेनिक व्यायाम, ये सभी रिदमिक एरोबिक के अंतर्गत आएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्न में ओलंपिक आयोजन स्थल दिए गए हैं, उनके आयोजन स्थल को क्रम से लिखें। आपको क्रम में सजाना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैक्सिको जो है उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था, ठीक है, तो उन्नीस सौ अड़सठ पहला हो जाएगा आपका। मैक्सिको कब हुआ था? मैक्सिको में उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था, हाई एल्टीट्यूड पर। एंड उसके बाद आपका म्यूनिख उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, तो एक के बाद चार हो जाएगा। फिर मॉन्ट्रियल कनाडा जो है आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, तो थ्री हो जाएगा। फिर मास्को रूस उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था, तो फिर टू हो जाएगा। तो वन फोर थ्री टू किस में दिया हुआ है? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, पेशीय मरोड़ का क्या कारण होता है? What causes muscles cramps? तो दोस्तों मसल्स क्रैम्प्स जो है अचानक से अनैच्छिक रूप से होता है, जैसे कि पेशी मरोड़ यानी ऐंठन का कारण, क्रैम्प का कारण कोई पुरानी चोट है तो एकाएक कोई एक्टिविटी कर रहे हैं तो वो एकाएक आपके दर्द करने लगता है, ठीक है। तो लवण की कमी भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। एंड पेशियों में कोई चोट भी है, अति संवातन भी है, यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा, all of the above, all of these. तो अति संवातन मतलब हाइपर वेंटिलेशन के साथ साथ लवण यानी कि इलेक्ट्रोलाइट्स एंड साल्ट्स आदि की कमी हो जाती है बॉडी में, तो अनैच्छिक रूप से क्रैम्प होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, प्रेरणा कैसे पैदा की जाती है? How is motivation created? तो किसी को हम प्रेरणा कैसे पैदा कर सकते हैं? तो ये जो ऑप्शन दिया है बार बार करके नो, कौशल को दिखाकर, ठीक है, किसी को दिखाकर, उसका मॉडल दिखाकर देखेंगे तो वो जल्दी से वो प्रेरित प्रेरित होता है किसी कार्य को करने के लिए। यानी किसी भी प्राणी को अपनी पूरी क्षमता एवं योग्यता के साथ कार्य करने के लिए उकसाना ही प्रेरणा होता है। क्योंकि व्यक्ति किसी प्रकार के कौशल देखने पर प्रेरित होता है और वह अनुकरण करने का यानी अपनाने का प्रयास करने लगता है। इस प्रकार कौशल दिखाकर व्यक्ति में प्रेरणा उत्पन्न की जा सकती है। प्रेरणा दो प्रकार का होता है, प्राथमिक और द्वितीयक, आंतरिक और बाह्य, जन्मजात और अर्जित। क्वेश्चन नंबर अठारह है, क्रिकेट के एक टेस्ट मैच में एक ओवर में कितने बाउंसर फेंके जा सकते हैं? तो दोस्तों इसमें अधिक से अधिक दो बाउंसर फेंके जा सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, प्रशिक्षण अवधि में हमारे शरीर में कौन सा अम्ल बढ़ जाता है? Which acid increase in our body during training period. तो दोस्तों आप सबको पता है जब हम ट्रेनिंग करते हैं, प्रशिक्षण करते हैं, तो यह इसमें लैक्टिक एसिड बढ़ जाता है, क्योंकि हम ज़्यादा मात्रा में हमको ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, जबकि उतना मात्रा हम ऑक्सीजन ले नहीं पाते हैं, जिसके कारण ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा बनने लगता है, जिससे वह ऊर्जा न बनकर लैक्टिक एसिड बनने लगता है, जिससे शरीर में थकावट होने लगती है। और कुछ देर बाद तो उसको हम सेकेंड विंड कहते हैं, जो एक्टिविटीज हम नहीं कर पाते हैं। तो जैसे ही हम कुछ देर रेस्ट लेते हैं, अब पुनः ऑक्सीजन हमारे शरीर में पहुंचने लगता है, ऊर्जा बनने लगता है, तो कुछ सेकेंड बाद हम पुनः पहले वाले एनर्जी फुल स्थिति में आ जाते हैं। तो फिर जो दोबारा हम एनर्जी फुल स्थिति में आते हैं तो उसको हम सुपर कंपनसेशन कह देते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, इनमें से फुटबॉल की सबसे पुरानी प्रतियोगिता कौन है? दोस्तों अगर वर्ल्ड में कहें तो एफ ए कप है, ठीक है, वर्ल्ड में कहें तो एफ ए कप है उन्नीस सौ इकहत्तर में। इस एफ यानी कि एसोसिएशन कप फुटबॉल की सबसे प्रथम प्रतियोगिता है। और यहाँ पे भारत में बात करें तो डुरंड कप कौन है? डुरंड कप। डुरंड कप जो है भारत की सबसे फुटबॉल की टूर्नामेंट सबसे प्रथम प्रतियोगिता है भारत का, और विश्व का यह दूसरा सबसे प्रथम है, ठीक है। तो भारत का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट कौन है? डुरंड कप है। और विश्व का सबसे पहला है एफ ए यानी कि एसोसिएशन कप उन्नीस सौ इकहत्तर, और विश्व में सबसे पुराना दूसरा स्थान पर है डुरंड कप, याद रखिएगा। जो डुरंड कप है इसकी जो स्थापना हुआ था अठारह सौ अट्ठासी में शिमला में हुआ था। अठारह सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ चालीस तक यह शिमला में आयोजित होता था, लेकिन अब यह अठा चालीस के बाद दिल्ली में आयोजित होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, एक कोच का गुण होना चाहिए, क्वालिटीज ऑफ कोच शुड है। तो दोस्तों उसके अंतर्गत कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आत्मविश्वास होना चाहिए एक कोच के अंतर्गत अंतर नॉलेज के साथ साथ कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सीटअप का उद्देश्य है, द पर्पज ऑफ सीटअप्स। तो दोस्तों सीटअप्स जब हम लगाते हैं तो डायरेक्ट जो फोर्स होता है पेट पे पड़ता है, या पेट की पेशियों की शक्ति में सुधार लाता है। ये थर्ड प्रकार के लीवर में आता है, क्योंकि थर्ड प्रकार के लीवर में जो फोर्स बीच में होता है तो डायरेक्ट जो है फोर्स इसमें बीच में लग रहा है, इसलिए तृतीय प्रकार के लीवर का अंतर्गत आएगा। तो सीटअप्स भी तृतीय प्रकार के लीवर और भी सीटअप बोलेगा तो प्रथम प्रकार का लीवर हो जाएगा, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट में हम देख सकते हैं।
तो दोस्तों कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट जो होता है, जैसे कि हम जानते हैं हमारा टूर्नामेंट चार प्रकार का होता है, knockout, league, combination, challenge tournament. तो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट चार प्रकार का होता है, knock cum knockout, knock cum league out, knock cum league cum league और लीग कम नॉकआउट। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिंगल नॉकआउट और बैगनल वाइल्ड नॉकआउट, ये सभी नॉकआउट के अंतर्गत आता है। ठीक है, और लीग जो है राउंड लीग टूर्नामेंट को हम राउंड रॉबिन टूर्नामेंट भी कहते हैं। यहाँ पे कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट के अंतर्गत हमारा लीग कम नॉकआउट टूर्नामेंट आएगा। जो कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट होता है, इसका प्रयोग जहाँ टीमों की संख्या बहुत अधिक होती है वहाँ पे इसका प्रयोग ज़्यादा होता है। तो इसमें पहले टीमों को छोटे-छोटे समूहों में बांटा जाता है, फिर प्रत्येक समूह में उपस्थित टीमों के मध्य पहले नॉकआउट या पहले लीग या इन दोनों के मिश्रण का प्रयोग करके टूर्नामेंट आयोजित किया जाता है। दोस्तों याद रखिएगा, जो फीफा वर्ल्ड कप होता है वो लीग कम नॉकआउट के आधार पर होता है। याद रखिएगा, FIFA world cup league cum knockout के आधार पर होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, एक क्रिकेट बैट की लंबाई कितनी होती है? What is the length of a cricket bat? आपको पता है दोस्तों, अड़तीस इंच, अड़तीस इंच यानी छियानवे दशमलव पाँच सेंटीमीटर होता है क्रिकेट बैट का लंबाई। और इसकी चौड़ाई होती है आपका चार दशमलव दो पाँच इंच यानी दस दशमलव आठ सेंटीमीटर यानी ग्यारह सेंटीमीटर के लगभग। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कैंप के दौरान गाया जाने वाला जो गा, गाना है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, तो ये गीत को किसने लिखा है? तो दोस्तों आपको पता ही होगा, जीके पढ़े होंगे तो मोहम्मद इकबाल ने लिखा है। किसने लिखा है इस गीत को? मोहम्मद इकबाल ने लिखा है। अविभाजित भारत के प्रसिद्ध कवि थे, नेता और दार्शनिक थे। सारे जहां से अच्छा देशभक्ति गीत के रूप में भारत से में गाया जाता है। इसे अनौपचारिक रूप से भारत के राष्ट्रीय गीत का दर्जा प्राप्त है। इसे प्रसिद्ध शायर मोहम्मद इकबाल ने वर्ष 1905 में लिखा था। याद रखिएगा, पाकिस्तान में इन्हें राष्ट्रकवि माना जाता है। किसको? मोहम्मद इकबाल को। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं असरार ए खुदी, रुमूज ए बुखुदी और बंग ए दारा इत्यादि। छब्बीस क्वेश्चंस हैं कि सिगमंड फ्रायड को निम्न में से किस एक सिद्धांत का पिता कहा जाता है? दोस्तों इनको मनोविश्लेषण का सिद्धांत यानी psycho analytic theory, theory of psycho analytics का पिता कहा जाता है। इन्होंने इस सिद्धांत के अनुसार भीड़ के व्यवहार का आधार चेतन अचेतन इच्छाओं को माना है। उनके अनुसार मन को इन्होंने तीन भागों में इड, ईगो, सुपर ईगो, चेतन, अर्धचेतन, अचेतन में बांटा है।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्न में कौन मनोवैज्ञानिक आशंका का एक लक्षण नहीं है? Which of the following is not a symptoms of psychological distress. दोस्तों अगर मनोवैज्ञानिक आशंका है, साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस है, तो मन स्थिति में उतार चढ़ाव होगा, लगातार चिंता होगा, उदासी, खिन्नता, ये सभी मनोवैज्ञानिक आशंका का लक्षण है। बट चक्कर आना नहीं है। चक्कर आना तो आपका कमजोरी के कारण या किसी डिफिशियंसी है, कमी है हमारे बॉडी में, तब आता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्न में से क्या स्वास्थ्य से जुड़ा फिटनेस घटक है? Which of the following is fitness component related to health. दोस्तों फिजिकल फिटनेस क्या होता है कि daily routine work without any fatigue, यानी डेली के कार्य को बिना थकावट के संपन्न करना और अतिरिक्त शक्ति बचाए रखना आपातकाल के लिए, उसे फिजिकल फिटनेस कहते हैं। और फिजिकल फिटनेस को दो भागों में बांटा गया है, हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस और motor skill related physical fitness. Health related physical fitness के अंतर्गत पांच कंपोनेंट्स आते हैं, जैसे कि आपके muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition. And motor skill related physical fitness के अंतर्गत strength, endurance, speed, flexibility, coordination abilities आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रिएक्शन एबिलिटीज यानी प्रतिक्रिया योग्यता, एजिलिटी यानी फुर्ती, तेजी तीव्रता यानी कि स्पीड, ये तीनों जो है आपके मोटर फिटनेस के अंतर्गत आता है। जबकि मस्कुलर एंड्योरेंस जो है पेशी सहन शक्ति आपका हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, खो खो खेल की समय सीमा होती है। तो दोस्तों इसमें दो इनिंग्स होते हैं, पहले इनिंग्स जो है नौ तीन नौ, फिर मध्यांतर होता है आपका छः मिनट का, फिर नौ तीन नौ, तो नौ चौक छत्तीस हो गया और तीन तीन छः, और फिर ये छः, ठीक है, तो बारह जोड़ दीजिए तो छत्तीस और बारह कितना हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस और या आप देख सकते हैं कुल अड़तालीस मिनट हो जाएगा। तो कुल अड़तालीस मिनट का यहाँ पे गेम होता है, यहाँ पे अड़तालीस मिनट आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यह प्रत्येक दो पारियों में विभाजित होता है, प्रत्येक पारी में नौ मिनट होता है और जिनके मध्य तीन मिनट का क्वार्टर ब्रेक होता है, दोनों पारियों के बीच छः मिनट का ब्रेक होता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, राज्यवर्धन सिंह राठौर निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों आप सबको पता है ये शूटिंग यानी कि निशानेबाजी से संबंधित है राज्यवर्धन सिंह राठौर। निशानेबाजी में प्रथम रजत पदक इन्होंने प्राप्त किया था दो हज़ार चार एथेंस ओलंपिक में राज्यवर्धन सिंह राठौर।
व्यक्तिगत स्पर्धा में। उसके बाद व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक पहली बार प्राप्त किए थे 2008 में अभिनव बिंद्रा ने निशानेबाजी में 10 मीटर एयर राइफल में, जबकि राज्यवर्धन सिंह राठौर 2004 में पुरुषों के डबल ट्रैप में दूसरा स्थान रजत पदक प्राप्त किए थे। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, हेप्टाथलॉन में महिलाओं की कितनी प्रतियोगिताएं होती हैं? तो दोस्तों डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन, इन चारों के बारे में अच्छे से जानने के लिए आप एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए, जिसमें डिटेल में आपको ट्रिक के साथ बताया गया जो आपको लाइफ टाइम याद रहेगा, कभी नहीं भूलेंगे। ट्रिक के साथ मैंने बताया हुआ है। तो जो डेकाथलॉन होता है पुरुषों के लिए होता है, दस इवेंट्स होते हैं और दो दिन में पाँच पाँच इवेंट होता है। अब हेप्टाथलॉन जो है महिलाओं के लिए होता है, जिसमें सात इवेंट्स होते हैं, तीन ट्रैक और चार फील्ड इवेंट, ये दो दिन में संपन्न होता है। तो इनमें कुल सात इवेंट्स होते हैं। इसका मैंने ट्रिक बताया हुआ है, प्रथम दिन चार इवेंट और दूसरे दिन तीन इवेंट्स होता है। प्रथम दिन का ट्रिक है सौ मीटर का ऊंचा गोला दो सौ में खरीदा, सौ मीटर मतलब सौ मीटर हर्डल रेस से शुरुआत होता है, फिर ऊंचा गोला यानी ऊंची कूद, और गोला मतलब गोला फेंक, दो सौ में खरीदा यानी दो सौ, ठीक है। तो पहले दिन दो सौ मीटर बाधा दौड़, ऊंची कूद, गोला फेंक, दो सौ मीटर दौड़। और दूसरे दिन का ट्रिक है कि बेचने पर लाभ आठ सौ का हुआ, यानी कि पूरा ट्रिक है सौ मीटर का ऊंचा गोला दो सौ में खरीदा और बेचने पर कितना लाभ हुआ आठ सौ का। तो सौ मीटर का ऊंचा गोला दो सौ में खरीदा, ये पहले दिन का ट्रिक है। अब बेचने पर लाभ आठ सौ को हुआ, तो यहाँ पे लाभ से शुरू करेंगे, ला से हो जाएगा लंबी कूद, भ से भाला फेंक और आठ सौ मीटर दौड़, तीन स्पर्धाएं दूसरे दिन होती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, लचीलापन बढ़ाने के लिए कौन सा व्यायाम जरूरी है? Which exercise is necessary to increase flexibility. दोस्तों यहाँ पे जो है फ्री हैंड एक्सरसाइज जो है, जो स्ट्रेचिंग वाले होते हैं, ये ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाने में मदद करेंगी। तो एक्सरसाइज और योगासन जितने भी हैं ये सभी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं, जबकि दौड़ना, बर्निंग व्यायाम, ये सभी एंड्योरेंस को बढ़ाने में मदद करेगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन लग रहा है दोस्तों, लेकिन ऑप्शन नंबर ए ही यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि ब्लड शुगर के लिए उपयुक्त व्यायाम है, which exercise is suitable for blood sugar. दोस्तों इसके लिए आपका मंडूकासन भी अच्छा होता है, but walking is best exercise blood sugar, टहलना जो है इसके लिए बेस्ट एक्सरसाइज होगा।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, शारीरिक विकलांगता होती है, physical disabilities is caused by. दोस्तों फिजिकल डिसेबिलिटीज कैसे होती है? आप संतुलित आहार अच्छे से नहीं लेते हैं तो संतुलित आहार के कारण तो नहीं हो सकता, असंतुलित आहार के कारण होगा, अत्यधिक आहार के कारण ये भी नहीं होगा, वो तो अलग से एक बीमारी होती है बुलिमिया नर्वोसा, इस प्रकार का अत्यधिक आहार लेने से। तो यहाँ पे कुपोषण के कारण, ठीक है, कुपोषण के कारण और रोग के कारण, यहाँ बी और डी दोनों ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्योंकि रोग के कारण भी हमारा शारीरिक विकलांगता होती है, तो बी और सी, ठीक है, यहाँ पे दोनों आंसर हो जाएगा। लेकिन आयोग ने इसको कुपोषण के कारण ऑप्शन नंबर बी को राइट माना है, याद रखिएगा, ठीक है। शरीर में जो संतुलित आहार है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, जिस भोजन में संपूर्ण मात्रा उचित मात्रा में पाई जाती है उसे हम बैलेंस डाइट यानी संतुलित आहार कहते हैं। इसकी कमी हो जाने पर, किसी की भी कमी हो गया तो हम कुपोषण के शिकार हो जाते हैं, हमारे शरीर में बहुत सारे डिफॉर्मिटीज, डिसेबिलिटीज होने लगते हैं और रोग के कारण भी होता है ऐसा। बट सबसे इसको आंसर माना है आयोग ने बी को, बट आंसर होगा कुपोषण और रोग दोनों के कारण होता है, तो बी यहाँ पे आयोग ने माना है। तो चल दोस्तों ये था आज के सेशन में चौंतीस MCQ question. I hope कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।